नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल में। चाहे आप बच्चों की एजुकेशन के लिए बारे में सोच रहे हो या उनके मैरिज के बारे में, ये वीडियो आपके लिए ही है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने बच्चों की एजुकेशन या मैरिज के लिए प्लान कर सकते हैं और एक अच्छा खासा पोर्टफोलियो डेवलप कर सकते हैं। अगर आप मंथली ढाई हज़ार रुपये की एसआईपी करते हैं तो पचास लाख रुपए आप प्राप्त कर सकते हैं। पाँच हज़ार रुपये मंथली अगर आप करेंगे तो एक करोड़ का पोर्टफोलियो हो जाएगा और दस हज़ार रुपये मंथली एसआईपी करेंगे तो दो करोड़ रुपए आपके खाते में क्रेडिट हो जाएंगे। वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा, ऐसा नहीं कि आप इसको स्किप कर लेंगे तो आधी अधूरी जानकारी आपके लिए अच्छी नहीं रहेगी, आप डाउट में रहेंगे। यहाँ पर मैं एसबीआई के सबसे बेस्ट फंड की बात कर रहा हूँ, उसका नाम है SBI magnum mid cap fund. ये फंड बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रहा है। ये फंड दो हज़ार पाँच से शुरू हुआ था, उनतीस मार्च दो हज़ार पाँच में ये फंड स्टार्ट किया गया था। आज की डेट में अगर मैं बात करूं तो बारह हज़ार पाँच सौ पचपन करोड़ रुपए इस फंड में निवेश किए गए हैं। जी हाँ, इतना बड़ा अमाउंट इस फंड में निवेश किया गया है और ये दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है एसआईपी के थ्रू और लमसम के थ्रू। फंड मैनेजर की अगर मैं बात करूं तो सोहिनी अंदानी जी है, यहाँ पर तेईस साल का इनका एक्सपीरियंस है। ये फंड को बहुत ही अच्छे तरह से संभाल रही है और अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पर आपको जनरेट करके दे रही है। तो फ्रेंड्स, वीडियो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब यहाँ पर मैं इसके कुछ डिटेल्स के बारे में बता देता हूँ। अगर यहाँ पर इसके लार्ज कैप की बात करूँ तो 3.7% का इसमें इन्वेस्टमेंट किया गया है, मिड कैप में 41% के लगभग और स्मॉल कैप में 24% के लगभग इन्वेस्टमेंट किया गया है। तो यहाँ पर आपको एक्सपोजर तीनों ही फंड का मिल जाता है। यहाँ पर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की बात करूँ तो एक साल से पहले अगर आप रिडीम करते हैं तो आपका जो प्रॉफिट होगा उस पर पंद्रह परसेंट का टैक्स लगेगा और एक साल के बाद अगर आप रिडीम करते हैं तो जो प्रॉफिट होगा उस पर टेन परसेंट का टैक्स लगेगा। आप चाहे कोई भी कैटेगरी में आते हो, थर्टी परसेंट में भी अगर आते हैं तो भी आपका यहाँ टेन परसेंट ही लगेगा। तो ये म्यूचुअल फंड की पावर है। यहाँ पर एक और एडिशनल बेनिफिट मिल जाता है, साल में लाख रुपए तक अगर आप अर्न करते हैं म्यूचुअल फंड से तो वो आपका टैक्स फ्री रहता है, उसके बाद जो अमाउंट है उसके ऊपर ही टैक्स लगेगा। इस फंड में नंबर ऑफ स्टॉक की अगर मैं बात करूं तो बासठ मिड कैप कंपनीज ने में इसमें इन्वेस्ट किया गया है। टॉप टेन स्टॉक की अगर होल्डिंग की बात करें तो बत्तीस परसेंट के लगभग है। अब यहाँ पर मिनिमम लमसम की बात करें तो पाँच हज़ार रुपये मात्र लमसम से आप शुरू कर सकते हैं, एडिशनल हज़ार रुपये और एसआईपी जो है मंथली मिनिमम पाँच सौ रुपये से यहाँ शुरुआत कर सकते हैं, मैक्सिमम की कोई भी लिमिट नहीं है। टॉप फाइव स्टॉक की अगर मैं होल्डिंग की बात करूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं CRISIL, Thermax limited, Coromandel international tube investment और सेफलर जैसे इंडिया स्टॉक के यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है। साढ़े अठारह परसेंट के लगभग इन पांचों स्टॉक का एक्सपोजर यहाँ पर किया गया है। हर कैटेगरी के फंड में निवेश किया गया है। टोटल 62 स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट किया है। आप अगर पाँच सौ रुपये की भी एसआईपी करते हैं तो वो पाँच सौ रुपये आपके बासठ स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया जाता है, जो कि डाइवर्सिफाई पूरी तरीके से रहता है। लंबे समय में अगर आप करते हैं तो आपको अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा, कंपाउंडिंग पावर ऑफ कंपाउंडिंग का बेनिफिट देखने को मिलेगा।
अब यहाँ पर इसके पास्ट परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं SBI magnum mid cap fund की। तो अगर किसी व्यक्ति ने एक लाख रुपए इस फंड में जमा किए थे एक साल पहले, तो उसका आज का वैल्यू है एक लाख सोलह हज़ार तीन सौ छत्तीस रुपये, साढ़े सोलह परसेंट का यहाँ पर रिटर्न रिटर्न दिया है इस फंड ने। कैटेगरी एवरेज की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो इसके जितने भी मिड कैप फंड और भी है म्यूचुअल फंड के, उनके सारे के सारे एवरेज फंड के एवरेज अगर बात करें तो उसे कहते हैं कैटेगरी एवरेज। तो कैटेगरी एवरेज ने साढ़े सत्रह लगभग अठारह परसेंट का रिटर्न दिया है। तो एक साल के हिसाब से इस फंड ने ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं दी है। बट तीन साल में अगर आप देखें, ये तीन साल पहले किसी ने एक लाख रुपए इस फंड में निवेश किए थे तो आज की वैल्यू इसकी दो लाख सैंतीस हज़ार के लगभग है। साढ़े तैंतीस परसेंट का रिटर्न दिया है, कैटेगरी एवरेज है तीस परसेंट का। पाँच सालों में इस फंड ने एक लाख रुपए का दो लाख चालीस हज़ार रुपये रिटर्न दी है, उन्नीस परसेंट का रिटर्न है और कैटेगरी एवरेज है सत्रह परसेंट। दस साल पहले किसी ने इस फंड में एक लाख रुपए निवेश किया था तो यहाँ साढ़े सात लाख रुपए मिले हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, यही है म्यूचुअल फंड की पावर और पावर ऑफ कंपाउंडिंग, जो कि चक्रवृद्धि ब्याज होते हैं। अगर आप एक लाख रुपए निवेश करते हैं बैंक या पोस्ट ऑफिस में दस साल के लिए तो आपका दस साल में डबल होता है, बट यहाँ पर आपको साढ़े सात गुना यहाँ पर मिला है। अगर रोस्ट केस की भी बात करूँ तो मिड कैप फंड अगर आपको तीन चार पाँच गुना भी दे देते हैं तो क्या खराब है। तो आप अपना जो पोर्टफोलियो है डाइवर्सिफिकेशन करके रखिए, पोस्ट ऑफिस बैंक में भी निवेश कीजिए, वहाँ पर कुछ एक्सपोजर रखिए। तो आपका टोटल जो इन्वेस्टमेंट का पोर्टफोलियो उसका टेन टू ट्वेंटी परसेंट आप म्यूचुअल फंड में भी निवेश कर सकते हैं ताकि आपको बेहतरीन रिटर्न मिले। तो इसके हिसाब से दस साल का जो रिटर्न है साढ़े बाईस परसेंट का है। और ये फंड जब से शुरू हुआ है, अगर 2005 में किसी ने एक लाख रुपए निवेश किए थे तो आज उसकी वैल्यू है 18 लाख के आसपास। तो आप देख सकते हैं 17 परसेंट का इसने रिटर्न जनरेट करके दिया है। अब यहाँ पर एसआईपी की अगर मैं बात करूँ तो दस हज़ार रुपये की एसआईपी किसी ने एक साल पहले शुरू की थी तो एक लाख बीस हज़ार रुपये जमा है और एक लाख बयालीस हज़ार रुपये मिले हैं, साढ़े छत्तीस परसेंट का रिटर्न है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको एक तो बता देना चाहता हूँ, आप एक साल, दो साल, तीन साल का रिटर्न जनरली नहीं देखिए, क्योंकि एसआईपी में क्या होता है, जब मार्केट गिरता है तो वो नेगेटिव रिटर्न भी देते हैं। बट अगर आप तीन साल से ऊपर, पाँच साल से ऊपर होल्ड करके रखते हैं तो बेहतरीन रिटर्न देगा। मिड कैप का सजेशन रहता है छः से सात साल आप इसे होल्ड करके रखिए। यहाँ तीन ईयर के एसआईपी की बात करूँ तो तीन लाख साठ हज़ार जमा होगा हुआ था और उसका जो रिटर्न है तीन तीन साल का इसने दिया है पाँच लाख बाईस हज़ार रुपये, साढ़े पच्चीस परसेंट का रिटर्न। पाँच साल पहले किसी ने दस हज़ार की एसआईपी इस फंड में शुरू किया था तो छः लाख टोटल जमा थे, आज की वैल्यू है ग्यारह लाख इकसठ हज़ार। टोटल इसके ने रिटर्न दिया है सत्ताईस परसेंट का। दस साल पहले किसी ने दस हज़ार की एसआईपी शुरू की तो टोटल जमा हुए बारह लाख और इसका आज का वैल्यू है इकतीस लाख चौहत्तर हज़ार, सत्रह परसेंट का रिटर्न दिया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो चार्ट है मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। यह इस प्रकार से आप अपने बच्चों की एजुकेशन के लिए प्लानिंग कर सकते हैं, मैरिज की प्लानिंग कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने मान के चला है कि आपके अभी घर में बच्चे ने जन्म लिया है, साल दो साल के आप पकड़ के चल सकते हैं। उसके हिसाब से यहाँ अगर एजुकेशन की बात करें तो पंद्रह से सोलह साल का जब बच्चा होता है तो उसके एक हायर एजुकेशन की प्लानिंग रहती है और पच्चीस साल के आसपास लगभग बच्चे की एज होती है तो वो मैरिज के लिए अपने सोचते हैं। बाकी डिपेंड करता है आपके ऊपर, आप 22 में कीजिए या 28 में कीजिए, बट एक एवरेज यहाँ मैंने कैलकुलेशन किया है। और बाकी यहाँ डिपेंड करता है आपको कितना अमाउंट चाहिए उसके हिसाब से। अगर आप ढाई हज़ार रुपये की एस करते हैं तो तेरह परसेंट ये फंड अगर आपको देता है आगे आने वाले पंद्रह से पच्चीस सालों में, तो आपको पंद्रह साल में तेरह लाख रुपये मैच्योरिटी अमाउंट मिलेंगे, यानी कि एस्टिमेट अमाउंट मिलेगा। और मैरिज के लिए पच्चीस साल तक अगर इस एसआईपी को चलाते हैं तो आपको पचास लाख रुपये मिलेगा। यहाँ पर इस वीडियो को पॉज करके देखिए और अपना प्लानिंग कीजिए। अगर आप यहाँ पर दस हज़ार रुपये की एसआईपी करते हैं तेरह परसेंट के हिसाब से, अगर ये फंड परफॉर्म करता है तो आपको पंद्रह सालों में बावन लाख रुपए देते हैं। और अगर आप मैरिज के लिए सोचते हैं तो उसे कंटिन्यू करते हैं पच्चीस सालों के लिए, तो आपको दो करोड़ रुपए का यहाँ पर एक बड़ा खासा अमाउंट देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये आपके ऊपर डिपेंड है, अलग-अलग गोल्स के लिए अलग-अलग एसआईपी कीजिए ताकि आपको भविष्य में कभी दिक्कत ना हो। अगर आपको एजुकेशन के लिए चाहिए पाँच हज़ार की एक एसआईपी कर लीजिए, छब्बीस लाख रुपए मिलेंगे, आप उस समय पढ़ाई कराइए। और एक दस हज़ार की या पच्चीस हज़ार की एसआईपी कीजिए, अगर आपको पच्चीस साल के बाद पाँच करोड़ रुपए चाहिए तो एक और एसआईपी कीजिए। हर एक गोल के लिए एक एसआईपी होनी ज़रूरी है। रिटायरमेंट प्लानिंग के लिए आप अपना एक एसआईपी कर सकते हैं। ऐसे भी देखा गया है बहुत लोग शादी होती है तो अपने पच्चीसवीं सालगिरह के हिसाब से पच्चीस सालों के लिए एसआईपी करते हैं, क्योंकि आपको पता है आज की डेट में हम हर एक ओकेजन को सेलिब्रेट करना चाहते हैं धूमधाम से। तो पच्चीस साल के बाद भी हमें अगर सिल्वर जुबली करते हैं हम तो एक अच्छा खासा लमसम अमाउंट हमें चाहिएगा, तो उसके हिसाब से भी आप प्लानिंग कीजिए। ड्रीम हो वेकेशन के लिए, ड्रीम होम के लिए, अपनी ड्रीम कार के लिए, तो हर एक गोल के लिए एक एसआईपी होनी ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ वीडियो में मैंने आपको सारी जानकारी दी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। आपका कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई देने की जरूर कोशिश करूँगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि और भी लोग इस फंड के बारे में और एजुकेशन प्लानिंग या मैरिज प्लानिंग के लिए सोच रहे हैं तो अपना डिसीजन ले सके। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.